हेलो स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपका लॉज ऑफ मोशन चैप्टर से है। अगर आपको लॉज ऑफ मोशन चैप्टर के टॉपिक ब्रीफली पढ़ने हैं तो उसके लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से भी आप इस चैप्टर के टॉपिक पढ़ सकते हैं। वो टॉपिक आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, give the magnitude and direction of a net force acting on a drop of rain falling down with a constant speed. एक रेन, रेन ड्रॉप है जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में किसी कांस्टेंट स्पीड से गिर रहा है। पहली बात तो जो रेन ड्रॉप होता है वो जब डाउनवर्ड डायरेक्शन में गिरता है तो उसका कांस्टेंट स्पीड कभी होता ही नहीं है, उसका स्पीड इंक्रीजिंग होता है। जब भी रेन ड्रॉप डाउनवर्ड डायरेक्शन में आता है तो उसका स्पीड कांस्टेंट नहीं होता है। लेकिन क्वेश्चन में अगर हमें ये गिवन है तो हमें ये मानना भी पड़ेगा, ठीक है। अब देखो वो जो रेन ड्रॉप है जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में ऐसे गिर रहा है, वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मुझे उस पर लगने वाला net force बताना है कि उस पर net force कितना लग रहा है। तो देखो अगर मैं net force की बात करूं तो net force का जो फॉर्मूला होता है वो होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मुझे पता होना चाहिए कि इस ड्रॉप में जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितना एक्सेलरेशन लग रहा है। अगर मुझे एक्सेलरेशन का पता चल गया तो मैं net force भी निकाल सकता हूं। लेकिन यहां पे देखो जो आपका जो रेन ड्रॉप है वो कांस्टेंट स्पीड से नीचे की तरफ आ रहा है, तो एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका change in speed divided by time. तो देखो इस एक्सेलरेशन के फॉर्मूले में देखिए, एक्सेलरेशन के फॉर्मूले में चेंज इन स्पीड आ रखा है, यानी कि जब स्पीड में चेंज होता है तभी एक्सेलरेशन भी होता है। अगर स्पीड चेंज नहीं हो-, होगी तो एक्सेलरेशन भी नहीं होगा। तो देखो यहाँ पे स्पीड चेंज नहीं हो रही है, यहाँ पे कांस्टेंट स्पीड लिखा हुआ है, तो अगर स्पीड अगर कांस्टेंट होगी तो एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखो अगर यहाँ पे एक्सेलरेशन मैं जीरो पुट कर दूंगा तो फोर्स भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो फोर्स इज इक्वल टू कितना देगा, मास इंटू एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा, क्योंकि स्पीड कांस्टेंट है। जब भी स्पीड कांस्टेंट होगा तो एक्सेलरेशन आपको जीरो लेना है। एक्सेलरेशन तब होता है जब स्पीड चेंज होती है, ठीक है। तो ये फाइनली फोर्स कितना आ जाएगा आपका, जीरो आ जाएगा, यानी कि इस रेन ड्रॉप पे जो net force लग रहा है वो जीरो लग रहा है। दूसरा देखो पार्ट बी क्या कह रहा है, पार्ट बी है एक cork of mass 10 gram floating on water. देखो यहां पे मुझे net force निकालना है acting on a cork of mass 10 gram floating on a water. देखो ये आपका वाटर है, इस वाटर में क्या कर रहा है, एक कॉर्क फ्लोट कर रहा है, ठीक है। ये आपका कॉर्क है, कॉर्क है, ये फ्लोट करने में लगा है यहाँ पे। तो देखो सबसे पहली बात, इस पे एक फोर्स तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एमजी फोर्स लग रहा होगा, जिसे हम वेट ऑफ कॉर्क बोलेंगे। अब देखो क्लास नाइन्थ में आपने बियॉन्ड फोर्स के बारे में पढ़ा होगा, बियॉन्ड फोर्स के बारे में पढ़ा होगा। बियॉन्ड फोर्स जब भी कोई किसी वाटर पे कोई बॉडी जो है फ्लोट कर रही होती है तो वाटर भी क्या करता है, अपवर्ड डायरेक्शन में एक बियॉन्ड फोर्स लगाता है। अगर ये फ्लोट कर रही है तो उस वाले केस में ये जो बियॉन्ड फोर्स होता है, ये बियॉन्ड फोर्स और ये जो एमजी फोर्स होता है दोनों इक्वल एंड अपोजिट होते हैं, ठीक है। और ये एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं, इसीलिए ये फ्लोट कर पा रहा है। अगर इनमें से कोई भी फोर्स ग्रेटर होता, अगर मान लो एमजी फोर्स ग्रेटर होता तो ये नीचे की डायरेक्शन में आने लग जाता, लेकिन ये डूब नहीं रहा है, ये फ्लोट कर रहा है। इसका मतलब ये है कि ये दोनों की दोनों फोर्सेस क्या हैं, इक्वल एंड अपोजिट है और एक दूसरे को क्या कर रही हैं, कैंसिल कर रही हैं। तो net force finally कितना हो जाएगा, ये जो कॉर्क है इस कॉर्क पे जो net force होगा वो जीरो होगा, क्योंकि ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर रही हैं और net force कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहीं पे हमें net force पूछ रखा था, यहाँ पे हमें net force पूछा था कि इस कॉर्क पे net force कितना लग रहा है, तो वो जीरो है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, part C, a kite skilfully held stationary in sky. देखो सबसे पहले ये जो पार्ट सी है, देखो कोई काइट है, काइट जो है इस तरीके से यहाँ पे ये स्काई में क्या है, उड़ रही है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, स्किलफुली लिखा है, मतलब ये जो काइट को जो उड़ा रहा है वो एक, एक स्किल्ड पर्सन है, ठीक है। और वो ये कह रहा है कि ये जो काइट है आपका stationary in sky, stationary in sky का मतलब ये होता है कि ये आपका रेस्ट में है, ठीक है। ये इस तरीके से उड़ाई जा रही है कि ये ना तो इधर मूव कर रही है ना तो इधर मूव कर रही है, ये एक ही जगह में है ये काइट। तो यहाँ पे पूछा है कि इस काइट पे net force कितना लग रहा है। तो देखो जब भी किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगता है तो उस ऑब्जेक्ट पे मोशन आ जाता है, फोर्स लगने से मोशन आ जाता है, पर ये तो मोशन कर नहीं रही है, ये तो stationary है, stationary का मतलब रेस्ट होता है। तो यानी कि इस पे जो net force लग रहा होगा, net force कितना लग रहा होगा, जीरो लग रहा होगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a car moving with a constant velocity of 30 kilometre per hour on a rough road. देखो यहाँ पे भी आपका ये आपका एक रोड है, इस पे कोई कार चल रहा है, ठीक है, और उसकी जो स्पीड दे रही है कांस्टेंट स्पीड दे रही है, यानी कि वो 30 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी से चल रहा है। तो यहाँ पे स्पीड तो चेंज हो नहीं रही है। तो अभी मैंने आपको यहाँ पे ऊपर बताया था, अगर स्पीड चेंज नहीं होगी तो एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो होगा। तो इस कार का स्पीड भी चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि इस कार पर जो एक्सेलरेशन लग रहा होगा वो जीरो होगा, क्योंकि उसकी वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। तो फोर्स कितना लगेगा इस कार के ऊपर, मास इंटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन तो आपका जीरो हो गया, तो फाइनली जो net force होगा, जो net force होगा वो भी कितना हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक्सेलरेशन कितना है, जीरो है। उस कार पर जीरो एक्सेलरेशन लग रहा है। जीरो एक्सेलरेशन इसलिए लग रहा है क्योंकि वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है। कोई भी बॉडी अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है तो उस पर एक्सेलरेशन जीरो होता है, और एक्सेलरेशन जीरो होने की वजह से उस पर फोर्स भी जीरो हो जाता है। अब देखो नेक्स्ट क्या लिखा है, a high speed electron in space far from all material object and free of electric and magnetic field. देखो इसका मतलब ये है, यहीं पे समझा देता हूं इसे। देखो कोई इलेक्ट्रॉन है, कोई इलेक्ट्रॉन है, अब वो जो है हाई स्पीड पे चल रहा है, ठीक है, स्पेस में चल रहा है, वो हाई स्पीड में चल रहा है इस डायरेक्शन में। अब देखो क्या है, वो जो है आपका far from all material object, मतलब इसके सामने जो है कोई भी मटेरियल ऑब्जेक्ट नहीं है, क्योंकि अगर कोई मटेरियल ऑब्जेक्ट होगा तो वो इस पे फोर्स लगा सकता है, ठीक है। फोर्स लगाने से क्या होगा, इस पे एक्सेलरेशन आ जाएगा, एक्सेलरेशन आने से क्या होगा, इसका वेलोसिटी चेंज होने लग जाएगा, क्योंकि जो हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन होता है उसकी कांस्टेंट वेलोसिटी होती है, वो कांस्टेंट स्पीड से चलता रहता है, ठीक है। लेकिन इसके इर्द गिर्द कोई भी मटेरियल ऑब्जेक्ट नहीं है जो इस पे फोर्स लगा सके, क्योंकि फोर्स लगने की वजह से इसकी स्पीड चेंज हो सकती है। एंड दूसरा क्या लिखा हुआ है, and free of electric field and magnetic field. देखो आपने क्लास टेंथ में पढ़ा था, जैसे मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, अब इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर मैं किसी इलेक्ट्रॉन को प्लेस कर देता हूं तो इस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगने लग जाता है। अब फोर्स लगने की वजह से इस इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा हुआ है free of electric field and magnetic field, मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है, इस इलेक्ट्रॉन के आसपास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं है। तो अगर इसके आसपास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड भी नहीं है, कोई मटेरियल ऑब्जेक्ट भी नहीं है, तो वो तीनों के तीनों इस पर फोर्स भी नहीं लगा पाएंगे और इसकी वेलोसिटी को चेंज भी नहीं कर पाएंगे। तो ये जो है आपका, ये जो हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन है ये कांस्टेंट स्पीड से ही चल रहा होगा, क्योंकि फोर्स लगने की वजह से इसकी स्पीड चेंज हो सकती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है कि इसका जो, इस पे जो net force लग रहा होगा कितना लग रहा होगा, तो net force इस पे जीरो लग रहा होगा, क्योंकि इसके इर्द गिर्द ना तो कोई मटेरियल ऑब्जेक्ट है, ना तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है, ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। तो इसका जो, इस पे जो net force लग रहा होगा, इस इलेक्ट्रॉन पे net force जो है जीरो लग रहा होगा। और आंसर में आपको ये लिखना है, जीरो इसलिए है, net force इस पे जीरो लग रहा है, is zero because, because there is no object, material object and electric field or magnetic field or magnetic field acting on the electron. इस इलेक्ट्रॉन पे ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड एक्ट कर रही है, ना मैग्नेटिक फील्ड, ना ही इसके इर्द गिर्द कोई ऑब्जेक्ट है जो इस पे फोर्स लगा सकता है। तो इसीलिए इस पे जो net force लग रहा होगा जीरो लग रहा होगा। कोई भी, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन कांस्टेंट स्पीड से, हाई स्पीड से चल रहा है, तो कांस्टेंट स्पीड का मतलब क्या होता है, एक्सेलरेशन जीरो, और फाइनली फोर्स भी क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। ओके, तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है।